जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, आप लोग यूट्यूब में बहुत सारे वीडियो में देखे होंगे कि दुनिया के टॉप सबसे एडवांस तरीन या सबसे आधुनिक या सबसे मजबूत फाइटर एयरक्राफ्टों के बारे में। पर क्या आप लोगों को पता है कि इन एयरक्राफ्टों का कीमत कितना होता है और कौन सा दुनिया का सबसे महंगा तरीन एयरक्राफ्ट है? और दोस्तों, इसीलिए मैं आज के वीडियो में आप लोगों को दुनिया के टॉप ऐसे दस फाइटर एयरक्राफ्टों के बारे में बताऊंगा जो सबसे महंगे तरीन फाइटर एयरक्राफ्ट माना जाता है। तो दोस्तों, जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, टॉप टेन कॉस्टली या मोस्ट एक्सपेंसिव एयरक्राफ्टों के लिस्ट में मैं सबसे पहले इन दस में से सबसे कम महंगी एयरक्राफ्ट के बारे में बताऊंगा, जबकि वीडियो के आखिर तक पहुंचते पहुंचते आप लोगों को सबसे ज्यादा महंगी और एक्सपेंसिव फाइटर एयरक्राफ्ट के बारे में पता चलेगा। इस लिस्ट में दस नंबर पे नाम आता है रशियन मिकोयान कॉर्पोरेशन का बनाया हुआ MiG-35 fighter aircraft का। दोस्तों, ये एमएमआरसीए टेंडर में शामिल एक एयरक्राफ्ट है जिसे रशिया द्वारा भारत को ऑफर किया गया है। इवन इन एयरक्राफ्टों को रशियन MiG-29 के बेस पे ही बनाया गया है और जिन एयरक्राफ्टों को भारत द्वारा भी बड़े संख्या में इस्तेमाल किया जा रहा है। रशिया द्वारा इन एयरक्राफ्टों को सबसे आधुनिक फोर्थ जनरेशन या 4++ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट का दर्जा दिया जाता है, जबकि रशिया का ये भी कहना है कि इन एयरक्राफ्टों को fifth generation और फोर्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट के मध्य का एयरक्राफ्ट कहा जा सकता है। और दोस्तों, इनमें से हर एक एयरक्राफ्ट के यूनिट कॉस्ट मतलब फ्लाई हुए कंडीशन में कॉस्ट करीबन पचपन मिलियन डॉलर है। दोस्तों, इस लिस्ट में नौ नंबर पे जो एयरक्राफ्ट है वो इंडियन एयरफोर्स में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला एयरक्राफ्ट है, मतलब सुखोई थर्टी एम के आई। दोस्तों, ये सुखोई 27 और सुखोई 30 सीरीज के सबसे एडवांस एंड फाइटर एयरक्राफ्ट है, जिसे बेसिकली डिजाइन तो रशिया के सुखोई कॉर्पोरेशन द्वारा किया गया है, लेकिन इसका मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा किया जाता है। इन एयरक्राफ्टों को इंडियन स्पेसिफिक मॉडर्नाइजेशन के साथ twin seated multi role aircraft के तहत डिजाइन किया गया है, जबकि एयरक्राफ्टों के पास अत्याधुनिक एवियोनिक्स और उन्नत मात्रा का इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट है। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों में जो एवियोनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स का इस्तेमाल किया गया है उसे छह अलग अलग देशों के टोटल चौदह कंपनियों से भारत द्वारा इंपोर्ट किया गया है और इसीलिए ही इन एयरक्राफ्टों को इस सीरीज के सबसे आधुनिक एयरक्राफ्ट कहा जाता है। सुखोई थर्टी एम के आई के हर एक एयरक्राफ्ट के प्रेजेंट कीमत करीबन 63 मिलियन डॉलर कहा जाता है, लेकिन 2014 के एक डेटा के मुताबिक उस समय इन एयरक्राफ्टों का कीमत करीबन 50 मिलियन डॉलर के आसपास था। और दोस्तों, ये कीमत सिर्फ एक एयरक्राफ्ट के यूनिट कॉस्ट मतलब बिना हथियार और बिना मेंटेनेंस का कॉस्ट है। दोस्तों, लिस्ट का आठवां नंबर का एयरक्राफ्ट भी भारत को एमएमआरसीए टेंडर के तहत ऑफर किया गया है और दोस्तों, ये एयरक्राफ्ट अमेरिकी नेवी के कैरियर बॉर्न ऑपरेशन के सबसे महत्वपूर्ण एयरक्राफ्ट है। दोस्तों, मैं यहाँ पे बोइंग के F A eighteen super hornet block three का बात कर रहा हूँ, जिसे आइकॉनिक एफ एटीन एयरक्राफ्ट से डिजाइन किया गया है। फिलहाल इसे अमेरिकी नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर carrier borne multi role fighter aircraft के तहत इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि अमेरिका के अलावा इन एयरक्राफ्टों को रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स द्वारा भी इस्तेमाल किया जा रहा है। एमएमआरसीए टेंडर के तहत बोइंग कंपनी द्वारा इन एयरक्राफ्टों को भारत को भी ऑफर किया गया है और दोस्तों, ये एफ ए एटीन सीरीज का सबसे आधुनिक एयरक्राफ्ट है। दो हज़ार बीस के एक डेटा के मुताबिक इनमें से हर एक एयरक्राफ्ट का यूनिट कॉस्ट करीबन अस्सी मिलियन डॉलर है और इसी वजह से ये इस लिस्ट का आठवां एयरक्राफ्ट है। जबकि दोस्तों, इस लिस्ट का जो सातवां एयरक्राफ्ट है उसे भी एमएमआरसीए टेंडर का एक कैंडिडेट कहा जा सकता है। और दोस्तों, ये अमेरिकन एयरक्राफ्ट नहीं बल्कि ये एक Russian heavy weight multi role air superiority fighter aircraft है। दोस्तों, मैं यहाँ पे सुखोई थर्टी एमकेआई के ही और उन्नत वर्जन मतलब सुखोई थर्टी फाइव का बात कर रहा हूँ, जिसे रशिया द्वारा MiG-35 के बाद भारत के एमएमआरसीए टेंडर को जीतने के लिए ऑफर किया गया था। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को सुखोई थर्टी एमकेआई के एक्सपीरियंस को ही इस्तेमाल करके रशिया द्वारा डिजाइन किया गया है और रशिया के बेड़े में ये सुखोई 57 के बाद सबसे आधुनिक एयरक्राफ्ट है। इवन इसे रशिया द्वारा सबसे आधुनिक 4++ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट भी कहा जाता है। रशिया के दावे के मुताबिक इन एयरक्राफ्टों के पास चौदह हार्ड पॉइंट है, जिसके मदद से ये एयरक्राफ्ट दुनिया के सबसे ज्यादा वजन उठाने वाले फाइटर एयरक्राफ्ट में शामिल होता है। इस एयरक्राफ्ट के पास टोटल आठ टन के पेलोड क्षमता है, जो एयरक्राफ्टों को एक घातक एयरक्राफ्ट में तब्दील करता है। 2020 के डेटा के मुताबिक इनमें से हर एक एयरक्राफ्ट का यूनिट कॉस्ट करीबन 108 मिलियन डॉलर है। दोस्तों, छठा नंबर पे ऐसा एयरक्राफ्ट है जो इंडियन एयरफोर्स में ऑपरेशनल भी है और एमएमआरसीए टेंडर में भी है। और आप सब लोगों को पता चल गया होगा कि ये और कोई नहीं बल्कि इंडिया का नया नवेला राफेल एयरक्राफ्ट है। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को twin engine multi role air superiority four plus plus generation के फाइटर एयरक्राफ्ट कहा जाता है और ये फ्रांस के डैसॉल्ट एविएशन के द्वारा बनाया हुआ एयरक्राफ्ट है। ऑलरेडी इंडिया द्वारा छत्तीस ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए डील के ऊपर हस्ताक्षर किया जा चुका है और इंडिया को आठ एयरक्राफ्टों का डिलीवरी भी मिल चुका है। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के प्राइस को लेकर काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी इंडिया में है, लेकिन मैं यहाँ पे एयरक्राफ्टों का यूनिट कॉस्ट बता रहा हूँ, ना कि इंडिया द्वारा खरीदा गया एयरक्राफ्टों के कीमत के बारे में बता रहा हूँ। दोस्तों, ये कीमत अलग अलग हो सकता है क्योंकि अलग अलग जगह में इन कीमतों को लेकर अलग अलग इन्फॉर्मेशन दिया गया है, जबकि इंडिया द्वारा क्या क्या इनमें नया एडिशनल इक्विपमेंट इंस्टॉल किया गया है उसके बारे में भी खुलासा नहीं किया गया है, इसलिए इंडिया का कीमत कहना अभी सही नहीं होगा। 2020 के एक डेटा के मुताबिक इनमें से हर एक एयरक्राफ्ट के यूनिट कॉस्ट 124 मिलियन डॉलर है, जबकि कहीं कहीं पे हथियारों के साथ एक एक एयरक्राफ्टों का कीमत 250 मिलियन डॉलर तक भी जिक्र किया गया है। जबकि इंटरनली अगर इन एयरक्राफ्टों को फ्रेंच फोर्सेस के लिए खरीदा जाए तो बहुत सारे जगह में इनका कीमत 100 से 110 मिलियन डॉलर तक भी उल्लेख किया गया है। पर दोस्तों, 123 मिलियन या 124 मिलियन डॉलर जो इसका प्राइस है, ये यूनिट कॉस्ट खाली एयरक्राफ्ट के एक्सपोर्ट प्राइस है। दोस्तों, लिस्ट में जो पांचवा एयरक्राफ्ट है वो अमेरिका के सबसे बेहतरीन डॉग फाइट एयरक्राफ्ट है और इसे भी एमएमआरसीए टेंडर के तहत भारत को ऑफर किया गया है। दोस्तों, मैं यहाँ पे बोइंग के ही बनाया हुआ एफ फिफ्टीन ई या फिर एफ फिफ्टीन ईगल का बात कर रहा हूँ। दोस्तों, ये आइकॉनिक एफ फिफ्टीन एयरक्राफ्ट से रीडिजाइन करके बनाया हुआ है और इसका सबसे आधुनिक वर्जन है एफ फिफ्टीन ई एक्स, जिस एयरक्राफ्ट को इंडिया को भी ऑफर किया गया है और 2020 के डेटा के मुताबिक इनमें से हर एक एयरक्राफ्ट का यूनिट कॉस्ट करीबन 136 से 138 मिलियन डॉलर है। दोस्तों, ये भी एक्सपोर्ट प्राइस है, ना कि अमेरिकी एयरफोर्स के लिए ऑफर किया गया प्राइस है। दोस्तों, चौथे नंबर पे एक fifth generation एयरक्राफ्ट का नाम आता है और इस प्रोजेक्ट में भी कुछ साल पहले तक भारत एक पार्टनर के रूप में जुड़ा हुआ था। दोस्तों, मैं यहाँ पे रशिया के fifth generation fighter aircraft Sukhoi S U fifty seven का बात कर रहा हूँ। दोस्तों, अमेरिकी fifth generation fighter aircraft को काउंटर करने के लिए रशिया की तरफ से सुखोई 57 को डिजाइन किया गया और ये एक twin engine single seated multi role stealth air superiority fighter aircraft है।
इन एयरक्राफ्टों के एक ट्विन सीटेड वर्जन मतलब एफ़ के ऊपर भारत भी रशिया के साथ मिलकर काम कर रहा था, लेकिन कुछ डिफरेंसेस की वजह से 2018 में भारत अपने आप को इस प्रोजेक्ट से बाहर कर लिया। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को अमेरिका के बाद दूसरा ऑपरेशनल fifth generation aircraft का दर्जा दिया जा रहा है, जबकि चाइना के एयरक्राफ्टों को बहुत जगह में fifth generation fighter aircraft का दर्जा दिया भी नहीं जाता है। एक डेटा के मुताबिक रशिया की तरफ़ से नया नेवेला डिज़ाइन किया हुआ सुखोई 57 फाइटर aircraft की यूनिट कॉस्ट करीबन डेढ़ सौ मिलियन डॉलर है, जबकि आने वाले समय में ये कॉस्ट और भी बढ़ सकता है, क्योंकि रशिया की तरफ़ से इनमें कुछ अत्याधुनिक इक्विपमेंट्स, रडार्स और इंजनों का इंस्टॉलेशन करना अभी भी बाकी है। दोस्तों, तीसरे नंबर पे जो फाइटर aircraft है, उसे दुनिया के सबसे महँगे तरीन फोर्थ जनरेशन के फाइटर aircraft कहा जाता है। और दोस्तों, ये भी एमएमआरसीए टेंडर में एक मज़बूत दावेदार के रूप में सामने आ चुका है। मैं यहाँ पे यूरोपियन यूनियन के बहुत सारे देशों की तरफ़ से बनाया हुआ फोर्थ जनरेशन के multi role fighter aircraft Euro fighter Typhoon का बात कर रहा हूँ। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को यूरोप के देशों के ज़रूरत और अमेरिका से इंपोर्ट को कम करने के लिए डिज़ाइन किया गया था। साथ ही साथ इन एयरक्राफ्टों के पास इतना भी कैपेबिलिटी होना चाहिए कि ये आसानी से रशिया की तरफ़ से डिज़ाइन किया हुआ आधुनिक फाइटर एयरक्राफ्टों को काउंटर कर पाए। 2020 के डेटा के मुताबिक इनमें से हर एक aircraft की यूनिट कॉस्ट करीबन 175 मिलियन डॉलर है। और दोस्तों, इस लिस्ट का दूसरे नंबर पे नाम आता है दुनिया के सबसे ज़्यादा संख्या में बनाया गया fifth generation fighter aircraft का मतलब अमेरिका के iconic F thirty five fighter aircraft का। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को सबसे आधुनिक फाइटर aircraft का दर्जा दिया जाता है और अमेरिका की तरफ़ से बनाया हुआ यह सबसे महँगे तरीन प्रोजेक्टों में से एक है। इवन दोस्तों, कहा तो ये भी जाता है कि अमेरिका को इन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के पीछे सबसे ज़्यादा पैसा खर्चा करना पड़ा और एक डेटा के मुताबिक अब तक अमेरिका द्वारा 400 बिलियन डॉलर से भी अधिक रकम F-35 के डेवलपमेंट कॉस्ट के हिसाब से खर्चा किया जा चुका है, जबकि ये आने वाले समय में बढ़ के करीबन एक ट्रिलियन डॉलर से भी अधिक लागत बन जाएगा। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के टोटल तीन इनिशियल वर्जन मतलब F thirty five A, B और सी है, जबकि इसराइल के लिए बनाया हुआ एफ़ थर्टी फाइव आई जैसे aircraft भी शामिल है। और इसीलिए इनमें से हर एक aircraft की कीमत भी अलग है, पर एफ़ थर्टी फाइव के सबसे महँगे तरीन वर्जन का कीमत 180 मिलियन डॉलर तक लगाया जा रहा है, जबकि कुछ सोर्सेज में एफ़ थर्टी फाइव आई का कीमत 200 मिलियन डॉलर भी कहा गया है। और दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे महँगे तरीन aircraft का दर्जा मिला है F-22 को। और दोस्तों, ये खाली महँगे तरीन नहीं है, बल्कि दुनिया के सबसे आधुनिक aircraft भी है। इवन इस aircraft के पास ही दुनिया के सबसे पहला true fifth generation fighter aircraft बनने का हैसियत भी है और इसी वजह से इन एयरक्राफ्टों के कीमत भी काफ़ी ज़्यादा है। दोस्तों, वैसे तो इन एयरक्राफ्टों के कीमत के बारे में ज़्यादा कुछ जानकारी नहीं है और अमेरिका द्वारा ना ही इन एयरक्राफ्टों को कभी किसी देश को बेचा गया है और ना ही आने वाले समय में ऐसा होने का संभावनाएँ दिखाई दे रहा है। इवन 2011 के बाद इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन भी बंद कर दिया गया है, इसलिए 2010 के कीमत को ही इन एयरक्राफ्टों के आखिरी ऑफिशियल कीमत माना जाता है। दोस्तों 2010 के डेटा के मुताबिक F-22 एयरक्राफ्टों के हर एक aircraft के फ्लाई हुए कंडीशन का कीमत करीबन डेढ़ सौ मिलियन डॉलर था, जबकि इसी कीमत को ही आधार बना के एक आकलन के मुताबिक अगर इन एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन अभी भी होता और अमेरिका द्वारा अगर इन एयरक्राफ्टों को किसी और देश को एक्सपोर्ट किया जाता तो उसका हर एक एयरक्राफ्ट का कीमत करीबन 240 से 250 मिलियन डॉलर तक होता। दोस्तों, वैसे अगर देखें तो इन एयरक्राफ्टों की कीमत को लेके कई जगह में कई अलग डाटा दिया हुआ है, लेकिन मैं यहाँ पे हर एक एयरक्राफ्ट के यूनिट कॉस्ट और एयरक्राफ्टों के फ्लाई हुए कंडीशन में एक्सपोर्ट कीमत के बारे में बताया हूँ, जबकि अलग अलग देशों को बेचे जाने वाले कीमत में काफी डिफरेंसेस हो सकता है, क्योंकि एयरक्राफ्टों के डीलों के समय और एयरक्राफ्ट के डीलों के कंडीशन अलग अलग हो सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।